इस दुनिया का जब अंत पास आने वाला था, तब कुछ लोगों ने मिलकर अपने लिए बंकर्स बनाए थे, और बचे कुछे इंसानों को उसी बंकर में रहना पड़ा था, इंसान पिछले देड़ सो सालों से वही पे रह रहे हैं, लेकिन इन पर अगर कोई भी सवाल उठा था कि हम बंकर में क्यों रह रहे हैं, या फिर हम बाहर क्यों नहीं जा सकतें, सो उसे सीधा मौत की सजा मिलती थी, ऐसा क्या रास्ता इन बंकर्स का, इस सीरीज का नाम है साइलों, लास्ट पार्ट में हमने देखा था, जूलियेट का बॉइफरेंट जॉर्ज की मौत हो ज लेकिन पानी घहरा होने के कारण वो नहीं जा पाती, वापस आकर वो जॉर्ज की एक खास घड़ी थी, उसे पहनती है, और उसे याद करते हुए काफी उदास होती है, वही दूसरी तरफ हम बंकर के मेर रूत को देखते हैं, जो डेप्यूटी शेरीफ मांस के साथ होती है और उसे वो जूलिएट को डूढने के लिए कहती है, क्योंकि पिछला शेरीफ हटसन उसने जूलिएट का ही नाम दिया था शेरीफ के कैंडिडेट के लिए, इसी दर मैन हम देखते हैं, ये पूरा पंकर में बहुत जाथा भूकम पाने लगता है, और सारी चीजें हिलने रखती है, ये थे एक जूलिएट होश में आती है और उसे समझ आता है कि में जनरेटर खराब होने वाला है, इसलिए वो अपने टीम के पास आकर उन्हें बताती है कि हमें ये जनरेटर ठीक करना होगा, और अगर वो बंद हो गया तो बहुत बड़ी मुश्किल आ जाएग इसी दरबन मेयर, रूट और मांस एक जगा पे बैटे होते हैं, तब इस सेमस नाम का एक आफिसर उनके पास आता है, जो बताता है कि उसके पास भी डेप्यूटी के लिए एक कैंडिडेट है, लेकिन मेयर उसके कैंडिडेट को देखने के लिए मना करती हैं, जिसके बाद मेयर, रूट और मांस दोनों IT इंडस्ट्री के हेड के पास आते हैं, जो कि जूलिएट को शेरिफ बनाने वाले डिसीजन पर बिल्कुल भी खुश नहीं थे, क्योंकि जूलिएट नीचे के हिस्से में, याने वर्कर के कैटेगरी में आ रही थी, और उपर का हिस्सा थोड निकल संथा, उन से बात करती है, यहां पता चलता है कि यह जूलिएट के पिता है, और जूलिएट भी इसी क्लास से बिलॉंग करती थी, जूलिएट के बच्पन में, उसे मेक्यानिक्स में बहुती इंड्रिस था, इसलिए वो यहां से नीचे के याने वर्कर के हिस्से में छली गई काम करने के लिए निकल्सन से कुछ इंफॉमेशन लेने के बाद Mare Root डिनर करने के लिए जाती है लेकिन तभी अच्छानक से वापस से शल्टर में बहुत हलचल शुरू हो जाती है इसलिए Mare नीचे जनेरेटर के यहापे चेक करने के लिए आती है उसे Hudson का वो batch देती है अब Juliet का ध्यान जब उस batch पर जाता है तब उसमें उसे पता चलता है कि Hudson ने उसके लिए कुछ लिखा है जिसे पढ़कर वो तुरंट शेरिफ बनने के लिए मान जाती है लेकिन शेरिफ बनने से पहले उसे generator को fix करना ज़रूरी था इसलिए वो मेयर से जनरेटर को पूरे ठीक करने के बाद ही वो उपर आएगी ये बताती है अब जनरेटर ठीक करने के लिए परमिशन मिलने के बाद उसे बंकर दिया जाता है और पूरे बंकर की लाइट्स चली जाती है, सब जगह अंतेरा था जूलियेट अपने टीम के साथ जनरेटर को ठीक करने में लग जाती है उन्हें पता चलता है जनरेटर का एक बहुती बड़ा ब्लेड टूटा हुआ था जिसे वो लेकर नीचे आते हैं और उसे ठीक करने लगते हैं वही दूसरी जगा मेयर और मांस दोनों भी एक साथ बाते कर रहे होते हैं और मेयर को टेंशन आने लगता है कि अगर सही समय पे जनरेटर फिक्स नहीं हुआ तो बंकर के नीचे इतना सारा जो पानी है वो उपर आने लगेगा और लोग उसमें डूप कर मर सकते हैं काफी समय हो गया था तो यहाँ पे इनका ब्लेड रिपेर हो जाता है और जूलियेट और उसकी टीम उपर जाके वापस उसे लगाने लगती है और कुछ घंटों के बाद ही जनरेटर वापस से शुरू होने लगता है जिसे देखकर बंकर के सारे लोग बहुत ही जादा खुश होते हैं अब यह सारी चीज़े होने के बाद जूलियेट मार्था के पास आती है मार्था नीचे रहती थी और वो जॉज का एक कैमेरा जो कि एंटिक पीस की तरह दिख रहा था वो उसे देती है ताकि उसके कैमेरी के अंदर की चीज़े मार्था निकाल कर उस पर रिसर्च करें तो यहाँ पर दूसरी जगा मेर जो की अपने पोजिशन से काफी ठक गई थी वो अपना रेजिगनेशन दे देती है और वो मान्स के साथ बाते करने लगती है दरशल मान्स और उसका एक रिलेशन चल रहा था लेकिन बातों ही बातों में उसकी तबित अच्छानक से हो गई है इससे सभी लोग हैरान होते हैं तो यहाँ पर जूलिएट पर अपने नए जॉब के लिए मेर के ऑफिस में आती है जाबे वो बर्नार्ड और सिम्स इन हाई ऑफिसर्स और मान्स की पहस सुनती है जो मेर के डेथ को लेकर एक दुसरे से जगड रहे होते हैं तब जूलिएट को अपने बच्पन की याद आती है जहाओ पर हम देखते हैं जूलिएट को एक भाई भी था जो कि काफी बिमार रहता था और मौत के काफि रहा करीब था इसे लिए जूलिएट बहुत ही जादा दुखी रहा करती थी उसकी मा भी वैसी वीमार रहती थी लेकि से फिल से अपने बच्पन की कुछ यादे आने लेगती हैं जहां हम देखते हैं कि उसका भाई और उसकी माँ की मौत हो जाती हैं जिसके चलते जूलिएड बहुत ही जादा दुखी रहा करती थी लेकिन अभी उसके पिता जरा भी दुखी नहीं थे यह देखकर वो अपने प पिता में अंतर बढ़ गया था अब कहानी प्रेजेंट में आती हैं जहां पे जूलिएड हटसन के ओफिस को सर्च करती है और उसे जूलिएड का वही फाइल डेस्क पे ही मिलता है जो हटसन ने उसके लिए छोड़ा था तब ही उसे एक मेसेज मिलता है इसे लिए वो सी थ शेल्टर के लोवर लेवल को चेक करने के लिए जाती है जहां पे मान्स मेर रूट को मारने के शक में एक आदमी को पीट रहे थे लेकिन जूलिएड आकर उसे रोक लेती है वो उसे हटसन का बैच दिखाते हुए कहती है कि मैं मेयर के किलर को ढूंड के रहूंगी लेकिन इसके बतले में आपको मुझे ट्रस्ट करना होगा। ये बाते करके वो लोग साथ में कैनेडी नाम के आदमी से मिलने जाते हैं जिस पर शेरिफ को शक था। लेकिन उन्हें यहाँ पे कुछ भी खास पता नहीं चलता। इसलिए वो और मांस वापस से अपने आफिस आते हैं और जॉर्ज की कुछ चीज़ें डूणने लगते हैं। तभी मांस के डेस पर जूलियट को मेर रूत की एक फोटो मिलती है। जिससे उसे पता चलता है कि मांस मेर रूत को पसंद किया करता था। इसी दर मैं जूलियट वापस से अपने अधीद को देखती हैं। जहापे जूलियट ने मेकानिक्स वर के लिए एक लेटर सब्मिट किया था। और उसके रिपलाय में उसे जंक याड में काम करने के लिए रखा गया था। वही जूलियट अब मार्था के साथ रहा करती थी योगी उसे अपने पिता के साथ नहीं रहना था। और मार्था ने भी उसे अपने बेटी की तरह अपनाया था। अब हम प्रेजेंट में देखते हैं मांस मांस को यहाँ पे काफी गुस्सा आया था। कि उसने अभी तक कातिल को पकड़ा नहीं है इसलिए वो अपना गुस्सा निकाल रहा होता है। तभी उसके रूम पे कोई नौक करता है। दरसल वहाँ पे सिम्स था जो मांस के साथ एक डील करने के लिए आया था। वो कहता है कि तुमने आज एक आदिमी को बहुत जादा पीटा है जो कि इलीगल काम है। और जब ये बाद जजज को पता चलेगी तो वो जूलेट के उपर ही गुस्सा होकर उसे जॉब से निकालेंगे। क्योंकि वो अभी शेरिफ है। और जूलेट को जॉब से निकालने के बाद तो सिम्स खुछ शेरिफ बनना चाहता है। और वो यहाँ पे मांस की मदद चाहता था। लेकिन मांस कहता है कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा। अब सिम्स वहाँ से चला चाता है। तो यहाँ पे जूलेट अपने घर में होती है वो मारता से बात कर रही थी। तभी उसे वेंटिलेशन से कुछ आवाजे आने लगती है। और जब वो जाकर वेंट में देखती है तो वहाँ पे उसे जॉर्ज का ही एक बैक दिखाई देता है। जब शायद हटसन ने वहाँ पे छुपाया था और उसमें उसे जॉर्ज की काफी सारी चीज़ें मिलती है। दूसरी तरफ हम मांस को देखते हैं जो अभी घर पर था और अचानक से कोई उसके उपर हमला करता है। मांस अपनी गन लेकर उसे मारने के लिए जाता है। लेकिन तभी अटाकर उसी की गन छीन लेता है और उसे मार देता है। वही दूसरी जगह जूलिया जॉर्ज के बैग में कुछ पेपर पड़ रही थी तभी उसे मांस के घर पे बुलाया जाता है जहाँ पे सिम्स और मांस के जगह पे अपॉइंट किया हुआ नया डेप्यूटी शेरिफ पॉल होता है जूलिट काफी हैरान थी कि अब मांस को क्य मारा गया है और वो उसकी बॉड़ी ही तहकीकात करने के लिए रुख जाती है जहाँ पे उसे एक पर्ची मिलती है जिस पर कैनेडी का भी नाम लिखा हुआ था अब यहाँ पे बरनार्ड जो था वो काफी टेंशन में आ गया था कि दो मुर्डर्स के कारण लोगों का अथ जिम संसकार देखते हैं और सब लोग आधा खाया हुआ एपल उनके शवफर डालते हैं ताकि वहाँ पर उनके नाम का एक पेड़ उख सके अब जूलिएट अपने ऑफिस आती है जहां पे उसका दोस्त हैंक उससे मिलने आया था जिसके जाने के बाद जूलिएट की सेक्र कम्याब हुई तो उसे निकाल दिया जाएगा जिसके बाद जूलिएट इन्वेस्टिकेशन के लिए निकल जाती है और पॉल भी उसके साथ आता है लेकिन वो उसे लंच को जाने के लिए कहती है और पॉल लंच को जाने के बगेर सिम से मिलने के लिए आता है जहां पे सिम उसे डग नाम के एक आत्मी से मिलवाता है जो उसके लीगल और इन्लीगल कामों में मदद किया करता था जिसके बाद डग वहाँ से निकल जाता है तो वही हम जूलिया को देखते हैं जो आपना काम निपटाने के बाद अंत में कैनेडी के घर पर आती है लेकिन कैनेडी के घर के बाहर उसे वही इंसान याने डग मिलता है जो घर के अंदर हुसनी की कोशिश कर रहा था और वो जूलिएट को देख कर वहाँ से भागने लगता है इसी तर्वायन मंकर में मैच भी चल रहा था जहांबे प्लेयर नीचे से उपर रेस कर रहे थे इसी नीचे के एक लड़की की नजर जूलिएट पर जाती है और लोग उसकी मदद करनी के लिए आते हैं यह देख कर डग वहाँ से भाग निकलता है और लोग जूलिएट को बचा लेते हैं अब यहाँ पर डग बचने के लिए सिम्स के एक सीक्रेट अड़े पर आता है जिसे स काफी गुस्सा होता है और उसे बताता है कि अगर कोई भी अपने काम में फेल हुआ तो मेरे सीक्रेट अड़े पर नहीं आना चाहिए क्योंकि वो अल्रेड अपने काम में अगर फेल हो गया है तो उसे पता है एक ही रास्ता बचा है याने मरने का और डग ने तो यहाँ प और मार्स को मारा था और वो यह सारा इलजाम कैनेडी के उपर डालना चाहता था ताकि वो फसे लेकिन जूलिएट ने उसका सच पकड़ लिया था इसलिए उसने खुद की जान ली और यही सारी चीज़े अगले दिन जजज के सामने पेश की जाती है कि इसकी सारे सबू ड नीचे चली जाती है रात के समय में वहां पे जाई रही थी तब कैफे में उसे लूकस दिखाई देता है जो अकसर रात के समय में वहां पे बैठा किया करता था वो उसे मिलकर पूछती है कि वो यहां पे क्या करता है तबी लूक तबी लूकस बताता है कि बाहर के वाताव कर रहा है जिसके बाद जूलियट वहां से मार्था के पास जाती है याla पर मार्था ने उसे दिया हुआ कैमेरे को ठीक कर दिया होता है और उसने कुछ हिरान करने वाले रेकौर्ड्स को कलेट कियाथ वो बताती है कि इस साइलो में कोई भी elevator है ही नहीं दूसरी चीज बाहर के वातावरन में ऐसा कुछ भी problematic नहीं दिख रहा है और तीसरी चीज जो भी साइलों का citizen पुरानी चीजे और उनके records रखता है उसे तुरंद गिरफ़तार कर लिया जाता है अब और सच जूनने के लिए जूलियेट वापस से bunker के नीचे वाले हिससे में जहां पर वो बहुत ही बड़ी machine थी वहां पर जाती है जहां पर वो अक्सर George के साथ आया करती थी और George के कुछ चीज़े देखने लगती है और इसी के साथ ये episode इधर खतम होता है इसके already दो episode release हो गए है जिने मैं इसी week में करूंगी और इसके अलावा और तीन episode है वो जून के आखरी महने तक release हो जाएंगे और जैसे ही आते हैं उन्हें इस channel पर आपको देखने मिल जाएगा ये series है साइलो जिसे IMDb पे 8.3 की rating है और ये apple tv पे release हुई थी बाबाई